Hello friends, welcome to my channel easy life with Sangeeta. आज आपके साथ बहुत ही खास रेमेडी शेयर कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम ब्लैकहेड्स और व्हाइट हेड्स को रिमूव करने के लिए कोई आप रेमेडी बताएँ। तो देखिए, अक्सर क्या होता है कि ज़्यादातर लोगों की नोज़ पर, ये चिन एरिया पर और यहाँ इस एरिया पर बहुत ज़्यादा ब्लैकहेड्स व्हाइट हेड्स हो जाते हैं, जिनकी वजह से कलर बहुत ही डार्क लगता है और चेहरे का ग्लो खो जाता है। तो ब्लैकहेड्स और व्हाइट हेड्स को बहुत ही आसानी से रिमूव करने के लिए, पोर्स को क्लीन करने के लिए और चेहरे को चमकदार बनाने के लिए आपके साथ बहुत ही खास रेमेडी शेयर कर रही हूँ। कुछ स्टेप बताऊंगी जिन्हें आप फॉलो करेंगे तो blackheads whiteheads easily remove हो जाएंगे और चेहरा बहुत ही क्लियर और क्लीन हो जाएगा। तो चलिए बताती हूँ कैसे आपको ब्लैकहेड्स व्हाइटहेड्स को रिमूव करना है।
फर्स्ट स्टेप में सबसे पहले अपने फेस पर मॉइस्चराइज़र लगाएं और उसके बाद आप स्टीम लें। स्टीम लेने से आपका जो ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स वाला एरिया है वो सॉफ्ट हो जाता है और फिर ब्लैक हेड्स और व्हाइट हेड्स बहुत ही इजीली रिमूव हो जाते हैं। तो इस तरीके से आपको दो मिनट तक स्टीम ले लेनी है। अगर आपके पास ऐसा स्टीमर ना हो तो आप किसी बर्तन में पानी गर्म करें, फिर टॉवल से अपने सिर और फेस को कवर करें, फिर स्टीम लें। इससे पोर्स ओपन हो जाएंगे और बहुत ही इजीली ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स निकल जाएंगे। और इस तरीके से स्टीम लेने के बाद अब आपको क्या करना है, अपने फेस को किसी भी टॉवल या कॉटन के कपड़े से ऐसे हल्के से पोंछकर साफ कर लें। और अब हम चलते हैं सेकंड स्टेप की ओर। तो सेकंड स्टेप में हम एक स्क्रबर बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप शुगर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चीनी को दरदरा सा पीस लें और उसका इस्तेमाल करें। और अब मैंने इसमें दो चम्मच कच्चा दूध डाल दिया है। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है आपको। चावल के आटे में skin whitening प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये हमारी स्किन से सारी गंदगी को रिमूव करता है, ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स को रिमूव करता है। एक बहुत ही अच्छा स्क्रबर है ये। और चावल के आटे के इस्तेमाल से स्किन लाइटिन, टाइटिन और ब्राइटिन भी हो जाती है। तो हमने इसे इस तरीके से बना के तैयार किया है। और अब आपको क्या करना है, इसमें डालना है नींबू। आपको इसमें पाँच छः बूंद नींबू डाल देना है। नींबू डालने से चेहरे की गंदगी साफ़ हो जाएगी और ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। तो अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेना है। हमने जो इसमें दूध इस्तेमाल किया है वो आपकी स्किन पर एक बहुत ही अच्छा ग्लो लाएगा और ड्राइनेस को रिमूव करेगा। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हनी मिला सकते हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो थोड़ा सा हनी इसमें ऐड कर दें। अब आपको इस स्क्रबर को अपने फेस पर इस तरीके से लगाना है। देखिए, आप चाहें तो केवल नोज़ पर, चिन पर और चीक्स पर, जिस एरिया पर ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स हैं वहाँ लगाएं इसको, या फिर आप पूरे फेस पर लगाएं। तो मैं पूरे फेस पर ही इसे लगा रही हूँ।
नींबू के इस्तेमाल से स्किन पर जो एक्स्ट्रा ऑयल की प्रॉब्लम होती है वो कंट्रोल होती है और फिर ब्लैक हेड्स whiteheads जल्दी से वापस नहीं आते हैं और बहुत ही ईजीली ये रिमूव हो जाते हैं। अगर आप नींबू नहीं डालना चाहते इसमें तो आप टमाटर का रस ऐड कर सकते हैं। देखिए आपकी स्किन को जो सूट करता है नींबू या टमाटर का रस वो आप इसमें ऐड करें। इसे लगाने के बाद आपको हल्के हाथों से ऐसे स्क्रब करना है। ध्यान रखें बहुत ही हल्के हाथों से करें वरना फेस पर रैशेस हो सकते हैं। तो इस तरह हल्के हाथों से आपको मसाज करते हुए ये ब्लैकहेड्स whiteheads निकालने हैं। हमने जो स्टीम ली थी उसकी वजह से पोर्स ओपन हो जाते हैं और फिर इस तरह स्क्रब करने से ब्लैकहेड्स whiteheads इजीली निकल जाते हैं। साथ ही फेस पर जो भी डेड स्किन सेल्स होते हैं वो भी निकल जाते हैं। सारी गंदगी साफ़ हो जाती है और फेस बहुत ही क्लीन और क्लियर हो जाता है। स्किन पर एक अच्छा ग्लो आ जाता है। तो यहाँ पर लगभग दो से तीन मिनट के लिए आपको ऐसे हल्के हाथों से स्क्रब कर लेना है और फिर बस स्क्रब करने के बाद आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से धोकर साफ़ कर लेना है। तो यहाँ मुझे दो से तीन मिनट हो चुके हैं, तो अब मैं अपने फेस को धोकर साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने अपने फेस को धोकर साफ़ कर लिया है। फेस बहुत ही साफ़ हो चुका है और जो भी ब्लैकहेड्स, whiteheads और डेड स्किन सेल्स थे वो निकल चुके हैं। स्किन बहुत ही क्लियर और क्लीन हो चुकी है। अब जो हमारे पोर्स ओपन हो गए हैं इन्हें मिनिमाइज़ करना है, तो इसके लिए आप कोई भी टोनर या गुलाब जल अपने फेस पर लगाएं। तो मैंने यहाँ पर गुलाब जल लगाया है। इस तरीके से फेस पर अच्छे से आपको लगा लेना है इसे और अब फेस को ऐसे ही छोड़ें। ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है, इसे मत भूलिएगा। इस तरह ब्लैकहेड्स और whiteheads से आप आसानी से छुटकारा पा सकते हैं।
उम्मीद करती हूँ आपको ये रेमेडी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेमेडी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye.